और दोस्तों, मैं मोहन वर्मा। दोस्तों ctet के इस क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं 9 दिसंबर 2018 को ctet के एग्ज़ाम के प्रश्नों को लेकर। प्रश्न का पैटर्न कैसा रहता है, इसको समझने के लिए किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, हमारी तैयारी कैसी होगी, कौन सा रणनीति अपनाएँगे, किस विषय वस्तु पर ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, किसको हम आ, कम ध्यान दे करके तैयारी कर सकते हैं, इन सभी चीज़ों को जानने के लिए पुराने प्रश्न पत्रों को यानी इसके पहले वाले प्रश्न पत्रों को देखना आवश्यक है। तो उसी कड़ी में हम लोग देखते हैं। इसके पहले 10 प्रश्नों तक हम लोग देख चुके हैं, आज मेरा ग्यारहवां प्रश्न है। चलिए देखते हैं। बच्चे यहाँ खाली स्थान है को छोड़कर यन सभी के द्वारा लिंग भूमिकाएँ ग्रहण करते हैं, यानी कहाँ पर किसको छोड़कर हर जगह लिंग भूमिकाएँ ग्रहण यानी लैंगिक भेदभाव पता चल जाता है। मीडिया के द्वारा, समाजीकरण के द्वारा, संस्कृति के द्वारा, ट्यूशन के द्वारा। दोस्तों, मीडिया में आए दिन भेदभाव से संबंधित खबरें छपती रहती हैं। समाजीकरण में समाज में तो कन्या भ्रूण हत्या, दहेज या फिर घरेलू हिंसा यहाँ पर तो होता ही है। संस्कृति में भी वही रहन सहन, ये सब में भेदभाव झलकता है। लेकिन ट्यूशन में एक ट्यूशन एक ऐसा जगह होता है जहाँ लड़का हो या लड़की, बस एक वो छात्र, एक स्टूडेंट है वो। वहाँ न गर्ल स्टूडेंट है ना बॉयज स्टूडेंट, वहाँ एज ए स्टूडेंट है। तो ट्यूशन को छोड़कर इन सभी चीज़ों में लिंग भूमिकाएँ ग्रहण करते हैं। तो इसका आंसर ट्यूशन हुआ। उसके बाद बारह देखिए, मानकीकृत परीक्षण की आलोचनाओं में से यह एक है कि मानकीकृत परीक्षण वे मुख्य रूप से मुख्यधारा की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं और इसलिए पक्षपाती हैं। उनकी भाषा को समझना मुश्किल है। परीक्षण बड़ी आबादी पर लागू नहीं किए जा सकते हैं। वे बच्चे की क्षमता की स्पष्ट तस्वीर नहीं देते हैं। मानकीकृत परीक्षण को जानना आपको जरूरी है, तभी इसका आंसर आप बता पाएँगे। मानकीकृत परीक्षण वह परीक्षण होता है जो एक निश्चित मानक के आधार पर, एक निश्चित मानक के आधार पर एक विशेष, एक विशेष समूह के सदस्यों का, समूह के सदस्यों का परीक्षण करता है। यहाँ पर देखिए, एक निश्चित मानक है और एक विशेष समूह है। यहाँ भी निश्चित है और समूह विशेष है। तो इस तरह के परीक्षणों में आपका पक्षपाती होता है, क्योंकि यहाँ पर केवल विशेष तरह के लोग ही रहते हैं। संदर्भ समूह जो होता है विशेष तरह के लोग होते हैं। यतः स्पष्ट है कि यह परीक्षण मुख्य रूप से मुख्य धारा की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं तथा इसके कारण ये पक्षपाती होते हैं। एक मुख्य धारा की संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं और ये पक्षपाती करते हैं, इसलिए राइट आंसर पहला होगा। एकाधी बुद्धिमानी का सिद्धांत कहता है। सबसे पहले आपको एकाधी बुद्धिमानी समझना पड़ेगा। एकाधी बुद्धिमानी का सिद्धांत गार्डनर ने दिया था। किसने दिया था? गार्डनर ने। इसके अनुसार बुद्धि का स्वरूप एकाकी न होकर, एकाकी न होकर बहुकारकीय होता है, बहुकारकीय होता है। इसको समझिए। गार्डनर ने कहा कि बुद्धि का जो स्वरूप है यह एकाकी न होकर बहुकारकीय होता है। अर्थात बच्चा यदि किसी एक में तेज है, मान लीजिए वह खेलने में तेज है, तो जरूरी नहीं कि केवल वह खेलने में ही तेज रहेगा। हो सकता है वह पढ़ने में तेज होगा, हो सकता है वह गाना गाने में भी तेज होगा, हो सकता है वह मूर्ति बनाने में भी तेज होगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, ज्ञान बुद्धि बहुकारकीय हो गया। तो इसका हम लोग ऑप्शन देखते हैं। बुद्धि तेजी से बढ़ाई जा सकती है, बुद्धि कई प्रकार की हो सकती है। देखिए हमने कहा बुद्धि बहुकारकीय हो सकता है, तो ये राइट आंसर हुआ। शिक्षक सीखने के लिए मूल्यांकन और सीखने के मूल्यांकन दोनों का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है बच्चों की प्रगति और उपलब्धि स्तर को जानने में, बच्चे की सीखने की जरूरतों को जानने में, तदनुसार शिक्षक रणनीति का चयन करने में, आवधिक अंतरालों पर बच्चे के प्रदर्शन का आकलन करने और उसके प्रदर्शन को प्रमाणित करने में, बच्चों की प्रगति की निगरानी करने और उसके सीखने के अंतरालों को भरने के लिए उचित लक्ष्य निर्धारित करने में। दोस्तों, शिक्षक सीखने के लिए मूल्यांकन और सीखने के मूल्यांकन दोनों का उपयोग करता है। क्यों? मूल्यांकन का मुख्य जो उद्देश्य है, बच्चों की प्रगति को मापना, प्रगति को जानना और उपलब्धि स्तर को जानना। तो इसका राइट आंसर ये होगा। निम्नलिखित में से कौन सा सतत और व्यापक मूल्यांकन से संबंधित नहीं है? यहाँ चार ऑप्शन है। कौन सा सतत और व्यापक मूल्यांकन से सतत है या नहीं है, ये देखना है। इसे भारत के शिक्षा के अधिकार अधिनियम द्वारा अनिवार्य किया गया, यह सही है। सतत और व्यापक मूल्यांकन को भारत के शिक्षा अधिकार अधिनियम के द्वारा अनिवार्य किया गया है, यह सही है। यह शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का अभिन्न अंग है। ये जो शिक्षा अधिकार अधिनियम बना, उसी समय सतत और व्यापक मूल्यांकन को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक अभिन्न अंग बना दिया, तो ये भी सही हो गया। यह विभिन्न शिक्षा क्षेत्रों में बच्चों की उपलब्धि पर केंद्रित है। सतत और व्यापक मूल्यांकन विभिन्न क्षेत्रों, केवल पढ़ाई नहीं, अन्य क्षेत्र जो उसका सामाजिक सांस्कृतिक क्षेत्र है, संवेदनात्मक क्षेत्र है, बोधात्मक क्षेत्र है, सभी क्षेत्रों में बच्चे की उपलब्धि पर केंद्रित है, बच्चों की उपलब्धि पर ही यह केंद्रित है। तो यह भी राइट हो गया। तो बच्चा ये, तो यही लास्ट ऑप्शन होगा, ये आंसर। यह बच्चों की धीमे खराब, ये देखिए ये नहीं होता है, बच्चे धीमा है खराब है, ये यहाँ सतत और व्यापक मूल्यांकन में इसकी उपलब्धि पर केंद्रित है, उसने क्या पाया उस पर केंद्रित है, क्या खो रहा है उस पर केंद्रित नहीं है। तो संबंधित नहीं में आपका राइट आंसर चौथा हुआ। बच्चों में प्रतिभागिता के कारण हो सकती है आनुवांशिकता और वातावरण के बीच एक अंतःक्रिया, यह एक संसाधन समृद्ध वातावरण, एक सफल माता-पिता, एक अनुशासित दिनचर्या। प्रतिभाशालिता, बच्चों में प्रतिभाशालिता किसके आधार पर होता है? बच्चे पर प्रतिभाशाली होंगे, इसके लिए आनुवांशिकता भी जिम्मेवार है और इसका वातावरण भी जिम्मेवार है। आनुवांशिकता में देखिए, जिसके माता-पिता जैसे रहते हैं उसके बच्चे भी उसी तरह होते हैं। मान लीजिए कोई लंबे माता-पिता हैं तो उसके बच्चे भी लंबे होंगे।
तो यहाँ पर यदि उसके माता-पिता तेज दिमाग वाले प्रतिभाशाली हों, प्रतिभाशाली हों तो उसके बच्चे भी प्रतिभाशाली होंगे। तो एक आनुवंशिकता काम किया। दूसरा वातावरण, बच्चों का चरित्र, व्यक्तित्व और बुद्धि, इन तीनों पर वातावरण का भी प्रभाव पड़ता है। चरित्र पर, बुद्धि पर और व्यक्तित्व पर उसका वातावरण का भी प्रभाव पड़ता है। तो ये दोनों मिलकर बच्चे को प्रतिभाशाली बनाने में मदद करता है। तो छठा का राइट आंसर एक होगा। सोलहवां, सत्रहवां देखिए, सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को कक्षा की माहौल की आवश्यकता होती है जो उन्हें अच्छा व्यवहार सिखाता है, उनके सांस्कृतिक और भाषाई ज्ञान को महत्व देता है तथा उनका उपयोग करता है, उनके भाषा के उपयोग को हतोत्साहित करता है ताकि वो मुख्य मुख्य धारा की भाषा सीख सके, बच्चों को उनकी क्षमताओं के आधार पर वर्गीकृत करता है। दोस्तों यहाँ पर है कि सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चों को कक्षा की माहौल की आवश्यकता होता है। जो सामाजिक रूप से पिछड़ा है, आर्थिक रूप से पिछड़ा है, ये बच्चे जब विद्यालय में आते हैं, सामाजिक रूप से पिछड़े हुए बच्चे, आर्थिक रूप से पिछड़े हुए बच्चे जब विद्यालय के माहौल में आते हैं तो विद्यालय का माहौल कैसा होना चाहिए, हम सभी शिक्षक हैं, वहाँ का माहौल कैसा बनाना चाहिए, उन्हें अच्छा व्यवहार सिखाता है। विद्यालय का माहौल ऐसा करें जिससे वे अच्छा व्यवहार सीखें, उनके संस्कृति और भाषाई ज्ञान को महत्व देता है और उनका उपयोग करता है। देखिए उनकी अलग सामाजिक और आर्थिक पृष्ठभूमि है, तो जो उनका अलग सांस्कृतिक अलग आर्थिक पृष्ठभूमि है उनका हम लोग महत्व करते हैं, यानी उनकी जो संस्कृति है, उनकी जो भाषाई ज्ञान है उसका महत्व देना चाहिए और उनका उपयोग बच्चे करें। ऐसा नहीं कि उसका जो भाषा है अलग उसको हम बंद करवा दें बोलने के लिए और विद्यालय में जो भाषा है उसको चालू कराएँ, ऐसा नहीं। उसके उप, उसका जो भाषा है उसका उपयोग के लिए हतोत्साहित नहीं करना है, उसके भाषाई ज्ञान को महत्व देना है, उसका उपयोग करना है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। अठारहवां प्रश्न है, कक्षा में सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यकता हस्तक्षेप निर्भर करता है।
आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर निर्भर करता है। कक्षा में सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर करता है। शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरक निर्देशन तरीकों के उपयोग पर, उन्हें अतिरिक्त समय दिए जाने पर, उनके प्रति स्नेही होने के नाते पर, उन्हें अन्य बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेवारी देने पर। यहाँ पहले प्रश्न को देखिए। सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप। सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए, हाँ, कक्षा में सृजनात्मक और प्रतिभाशाली बच्चों के लिए आवश्यक हस्तक्षेप निर्भर करता है। क्या किसके हस्तक्षेप पर क्या क्या करने से बच्चे सृजनात्मक बनते हैं और प्रतिभाशाली बनते हैं, ये हमको देखना है। शिक्षक द्वारा अनुकूलित और प्रेरक निर्देशन तरीकों के उपयोग पर, यदि शिक्षक जिस तरह का माहौल चाहिए यानी उचित माहौल दे, उचित वातावरण दे कक्षा का, विद्यालय का, और प्रेरक निर्देशन यानी पढ़ाने का जो तरीका है वह प्रेरक हो, तो क्या बच्चे सृजनात्मक प्रतिभाशाली बनेंगे? या उन्हें अतिरिक्त समय, कक्षा का समय मान लीजिए 45 मिनट है तो उसके अतिरिक्त 15 मिनट और हम पढ़ा करके बच्चों को सृजनात्मक प्रतिभाशाली बनाएंगे। उनके प्रति स्नेही होने पर उन बच्चों को जो तेज बच्चे हैं, सृजनात्मक बच्चे हैं, प्रतिभाशाली बच्चे हैं, उनको हम ज़्यादा प्रेम करेंगे, या फिर ये इन बच्चों को हम दूसरे क्लास यानी उनसे जूनियर को पढ़ाने के लिए देंगे, तब बच्चे प्रतिभाशाली बनेंगे। दोस्तों ये तीनों गलत है, ये आपका सही है। जब शिक्षक के द्वारा उचित व्यवहार दिया जाता है, उचित अनुकूलित वातावरण दिया जाता है और प्रेरक निर्देशन दिया जाता है, तो बच्चे सृजनात्मक बनते हैं, प्रतिभाशाली बनते हैं। उन्नीसवां प्रश्न देखिए, अति संवेदनशील बच्चों को सीखने में मदद करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका उपयुक्त तरीका नहीं है? उपयुक्त तरीका नहीं है, यहाँ पर नहीं शब्द दिया हुआ है। तीन अच्छा है, एक खराब है। यहाँ पर इस पर हम लोगों को ध्यान, एक कार्य को छोटे प्रबंधकीय खंडों में तोड़ना। मान लीजिए कोई एक आप क्रियाकलाप करने जा रहे हैं, इसको छोटे-छोटे भागों में तोड़कर काम करना चाह रहे हैं, यानी बच्चों से काम करवा रहे हैं, और प्रबंधकीय खंडों में अलग-अलग के लिए अलग-अलग टीम बना रहे हैं। एक यह तरीका हुआ या नहीं बाद में बताएंगे। अधिगम के वैकल्पिक तरीकों की पेशकश, सीखने का अन्य तरीका जो है, एक से अधिक तरीका बताना।
उनके दैनिक कार्यक्रम में शारीरिक गतिविधि का समावेश, जो दिन का, प्रत्येक दिन का कार्यक्रम है, उसमें शारीरिक गतिविधि को, शारीरिक शिक्षा वाले गतिविधि को भी शामिल करना। बेचैन होने पर अक्सर उन्हें फटकार लगाना। यदि कोई बच्चा बेचैन हो रहा है तो उसे डांटना, फटकारना, इसमें आप खुद सोचिए कौन सा उपयुक्त तरीका नहीं है। तो डांटना, फटकारना ये अलग है, ये उपयुक्त तरीका नहीं है, इसलिए ये उपयुक्त तरीका नहीं है, हमको खोजना उपयुक्त तरीका नहीं है, तो ये उपयुक्त तरीका नहीं है। बीस वाला देखिए, अलग-अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं जो विकलांग हैं, डिसलेक्सिया हैं, सृजनात्मक हैं, प्रत्यास्थी हैं। अलग-अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं जो, कौन ऐसा बच्चा है जो एक ही समस्या, कोई भी समस्या हो, इस समस्या हल करने के लिए अलग-अलग तरह का पैटर्न सोचता है। अलग-अलग तरह का पैटर्न सोचने वाला कौन बच्चा है? विकलांग बच्चे समस्या को हल करने के लिए अलग-अलग, केवल विकलांग, डिसलेक्सिक्स, सृजनात्मक, तो जो सृजनात्मक बच्चे होते हैं वे बच्चे अलग-अलग तरह से सोचते हैं। तो ये इसका आपका राइट आंसर है। आगे वाले वीडियो में दोस्तों मैं इक्कीस, प्रश्न संख्या इक्कीस से लेकर चलूँगा। और यदि आप लोग बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो मेरे साथ मेरे ग्रुप में आप जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में। ये मेरा व्हाट्सएप ग्रुप है, व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ पर मैसेज करें और मेरे साथ जुड़ सकते हैं। लिखेंगे आप ctet 2019, मैं अपने ग्रुप के बारे में आपको जानकारी दूंगा और वहाँ पर समझ सकेंगे। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद। फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।